हाय फ्रेंड्स, तो चले आज बनाएंगे साबूदाना का खिचड़ी। बहुत ही हेल्दी, झटपट बनने वाला और बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट बोले या आप इसमें व्रत में भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा चीज़ है। तो चलिए शुरू करते हैं साबूदाना का खिचड़ी।
तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक कटोरी साबूदाना लिया हूँ और इसको अगर आपके पास जाली है इस तरह से स्टैनर छानने वाले सूप छन्नी, तो इसके ऊपर डालिए और इसको एक कटोरी के ऊपर रख के अच्छे से पानी डालिए, और नहीं तो कटोरी में डाल के इस तरह से हाथ से अच्छे से इसको रगड़ के थोड़ा धोना है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा स्टार्च रहता है, तो इसको निकालना है। नहीं तो क्या होता है, साबूदाना का जब हम बनाएंगे इसको तो चिपचिपा हो जाता है। तो ये देखिए कितना निकल रहा है। तो इसको ऐसे अच्छे से रगड़ के दो तीन बार ये अच्छे से निकाल लीजिए। ऐसे दो तीन बार पानी में डालिए तो इसके अंदर जितना स्टार्च है सब निकल जाएगा। तो बहुत अच्छा से ये निकल जाते हैं पूरा, जितना दाना दाना छोटे छोटे रहते हैं सब निकल जाते हैं। और नहीं तो कटोरी में रहने से थोड़ा सा रह जाता है, पर कोई बात नहीं, अगर आपके पास नहीं है तो कटोरी में ही इस तरह से रगड़ के थोड़ा धोइए और एक बॉल में डाल दीजिए भिगाने के लिए या सोक करने के लिए। तो यहाँ पे ध्यान रखना है, हमने जिस कटोरी से एक कटोरी साबूदाना लिया हो बस उसी कटोरी का एक कटोरी पानी इसमें डालना है और इसको सोक होने के लिए रख देना है चार से पाँच घंटा, तभी ये अच्छा से फूलता है। तो ये देखिए पूरा पाँच घंटे बाद हमने इसको निकाल रहा है। अभी आपको दिखाते हैं ये कितना पानी पिया है। देखिए इसमें एक बूंद भी पानी नहीं है, कितना अच्छा से एकदम सॉफ्ट हो गया, पूरा फूल गया है बहुत अच्छा से। देखिए बिल्कुल पानी नहीं है, जस्ट मॉइस्चर है। तो कढ़ाई गरम कर लेना है और इसमें डाल देना है दो चम्मच घी। आपके पास घी अवेलेबल नहीं है तो तेल भी यूज़ कर सकते हैं, पर घी डालने से थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा और डाल देंगे एक कटा हुआ आलू। यहाँ पे हमने कच्चा आलू यूज़ कर रहे हैं, अगर आप चाहे तो बॉयल आलू भी यूज़ कर सकते हैं। बॉयल आलू डालने से क्या होता है, अगर ज़्यादा बॉयल हो जाता है तो चिपचिपा हो जाता है, इसलिए कच्चा डालने से और ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पे एक सूखा मिर्ची हमने डाल दिया। यहाँ पे दो चम्मच मूंगफली डाल दिया साबुत, और आठ दस कारिपाता, और डाल देंगे इसमें थोड़ा चॉप जिंजर अदरक।
एक से दो हरा मिर्ची, ये आप, आप जिस हिसाब से खाते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं, एक दो तीन चार जो भी मर्जी। इसको हम एक से दो मिनट ढक के पकाएंगे तो क्या होगा, आलू जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए हल्का सा इसे हिला लेना है। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर, ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, हम मैं सिर्फ इसमें कलर के लिए डाल रहा हूँ। ये डालने से कलर बहुत अच्छा सा आता है। अगर आपको पसंद है कलर के लिए तो डालना है तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। आधा चम्मच इसमें हम नमक डाल देंगे, क्योंकि आलू के अंदर अगर नमक नहीं डालेंगे तो आलू थोड़ा मीठा मीठा टाइप का रह जाएगा अंदर में। तो इसको भी थोड़ा सा मिला लेंगे और इसमें हम डाल देंगे हमारा सॉक किया हुआ या भिगा हुआ जो साबूदाना है, इसका भी इसमें ऐड कर देंगे। तो डाल दिए साबूदाना और इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक अपना स्वाद अनुसार डालिए। यहाँ पे हमने आधा चम्मच नमक यूज़ कर रहा हूँ। और डाल देंगे यहाँ पे आधा चम्मच चीनी। तो दोस्तों ये साबूदाना का खिचड़ी जो है इसमें नमक, चीनी, मिर्ची और इसमें डालना है नींबू का जूस। ये तीनों का कम्बिनेशन जो अच्छा होता है ना, तभी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा खट्टा मीठा तीखा जैसे, तो बहुत अच्छा लगता है। तो चीनी भी ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसको भी स्किप कर सकते हैं। डालने से बहुत टेस्ट आता है। तो अच्छे से हम इसको मिलाएंगे धीरे धीरे और इसमें डाल देंगे आधा नींबू का जूस। तो नींबू का जूस भी ऐड कर दिया इसमें। तो अच्छे से इसको मिलाएंगे और इसको ढक के पाँच मिनट इसको पकाएंगे। तो बीच में दो तीन मिनट बाद ढक्कन खोल के आप एक बार अच्छे से हिला सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी होता है क्या नीचे भी लग सकता है। तो हल्का हाथ से थोड़ा सा हिला लीजिए तो बिल्कुल नहीं लगेगा। और इस टाइम हमेशा मीडियम हीट में इसको पकाना है, हाई फ्लेम में बिल्कुल नहीं पकाना है दोस्तों। हाई फ्लेम में पकाने से फटाक से नीचे लग जाएगा और जलेगा। इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता।
यहाँ पे हम यूज़ करेंगे थोड़ा सा कूटा हुआ या क्रॉस किया हुआ मूंगफली। आप चाहे कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं, या तो साबुत नहीं तो कूटा हुआ। मैं दोनों यूज़ कर रहा हूँ थोड़ा थोड़ा। ये कूटा हुआ जो है ना, थोड़ा थोड़ा सभी के साथ मिल जाएगा और जैसे मुंह में डालेंगे क्रंचीपन इसका बहुत अच्छा से आता है। आप चाहे कोई भी एक डालिए तो परफेक्ट हो जाता है। तो इसको ढक के और 2-3 मिनट हम लोग पकाएंगे। तो दोस्तों अभी देखिए ये तैयार हो चुका है। 3-4 मिनट बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, आपको कैसे पता लगेगा कि ये बिल्कुल पक चुका है करके। इसका जो हमने पहले डाला था साबूदाना को तो बिल्कुल सफ़ेद था, अभी देखिए ये ट्रांसपेरेंट हो गया, बिल्कुल कलर बिल्कुल पानी जैसा हो गया। ये कलर जैसे चेंज हो जाता है तो आपसे हाथ हाथ से दबा के देखने की भी ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं, कंफर्म पक चुका है, बहुत अच्छे से पक चुका है। और देखिए बिल्कुल खिला खिला इतना अच्छा टेस्टी बनता है ये साबूदाना का खिचड़ी। अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। यूट्यूब में देख रहे तो सब्सक्राइब करें और फेसबुक में देख रहे तो फॉलो करें।